हेलो एवरीवन, जैसे कि आप लोगों को पता है, लास्ट वीडियो में मैंने पढ़ाया था physiology and injury in sports. इसका जो फर्स्ट कंटेंट्स है physiological factor determining the component of physical fitness. पिछले वीडियो में मैं इसके बारे में आपको बता चुकी थी इसके कंपोनेंट्स कितने हैं और इसको डिटरमिन करने वाले फिजिकल फिटनेस कौन-कौन से हैं। नेक्स्ट है आपका effect of exercise on cardio respiratory system. Cardio respiratory system पर एक्सरसाइज का क्या इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है आपका effect of exercise on muscular system. ऐसे ही आपके मस्कुलर सिस्टम में क्या इफेक्ट पड़ता है एक्सरसाइज से। नेक्स्ट है आपका sports injuries, classification, causes and prevention. Sports injuries क्या होती है, इसके क्लासिफिकेशन और कॉजेज ऑफ और प्रिवेंशन। नेक्स्ट है आपका ट्रीटमेंट ऑफ इंजरीज, इंजरीज के किस टाइप से कौन-कौन से ट्रीटमेंट होते हैं। लास्ट है आपका first aid, aims and objective. पहला मैं आप आपको बताऊंगी फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी क्या होता है और स्पोर्ट्स में इसकी क्या ज़रूरत होती है। Physiology is very essential to understand how to attain physical fitness in order to enhance the performance in sports. कोई भी स्पोर्ट्स में आपको परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए जो भी हमारे जो बॉडी ऑर्गन होते हैं वो किस तरीके से फंक्शन करते हैं या उनका स्ट्रक्चर क्या होता है, ये सारे फिजियोलॉजी में हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका physiological factor determining components of physical fitness. इसके चार कंपोनेंट्स होंगे, आपको मैंने बताया था पिछले वीडियो में बताया था, स्ट्रेंथ, स्पीड, एंड्योरेंस और फ्लेक्सिबिलिटी। और इसको डिटरमाइन करने वाले, स्ट्रेंथ को डिटरमाइन करने वाले कौन-कौन से, कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं। पहला होगा आपका साइज ऑफ मसल्स जो मैंने पढ़ाया था, फिर body weight, muscles composition, nerve impulse और एज। फिर नेक्स्ट है स्पीड को डिटरमाइन करने वाले फैक्टर्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद एंड्योरेंस का बताया था और उसके बाद लास्ट बताया, बताया था आपका फ्लेक्सिबिलिटी। ओके, अभी मैं आपको बताऊंगी effect of exercise on muscular system. Muscular system में आपका क्या इफेक्ट पड़ेगा आपकी एक्सरसाइज से। पहला है आपका इंक्रीज इन मसल्स टेम्परेचर। आपका जो मसल्स टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। मसल्स की जो साइज़ होती है वो भी इंक्रीज होती है। In muscles coordination, frequent exercise and special use of specific muscles for a same or similar skill task like dribbling a ball in a game of football leads to improve coordination. जैसे आप बॉल को ड्रिबल कर रहे हो, फुटबॉल में आपको बॉल ड्रिबलिंग करनी है तो आपको क्या उसके, उसके साथ क्या होता है, मसल्स का कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, आपके पैर का और आपके मसल्स का कोऑर्डिनेशन होना चाहिए।
ठीक है। इसके बाद है आपका delays fatigue. Regular exercise delays the one onset of fatigue as exercise develops the fitness level and increase endurance thereby delaying fatigue. Fatigue मतलब होता है कि जब आप कोई भी एक्सरसाइज करते हो, आपको ओवरलोड होता है, तो आपकी जो लास्ट की सिचुएशन होती है, जो आप बहुत ज़्यादा थक जाते हो, तो उससे क्या हो जाता है, आपको जो सिचुएशन हो जाती है उसे बोलते हैं फटीग। तो इससे क्या होता है, अगर आपके अच्छे से आप एक्सरसाइज करोगे तो आपके मस्कुलर सिस्टम, आपकी मसल्स क्या करेंगी, थकेंगी नहीं, तो आपके फटीग डिले होगा, मतलब आप बहुत ज़्यादा लेट में, अगर आपको थकान महसूस होगी तो बहुत ज़्यादा लेट में महसूस होगी। फिर है आपका decrease in rate of respiration, मतलब जो आपकी रेस्पिरेशन है, आप जो सांस ले रहे हो, आपको सांस फूलने में आपकी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपकी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होगा उसमें क्या होगा, आपका कंट्रोल होगा। फिर है एंड्योरेंस, आपकी लंग की एफिशिएंसी, आपकी लंग की कैपेसिटी क्या होगी, अच्छी रहेगी। एक्सरसाइज का आपके मस्कुलर सिस्टम में क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, आपकी मसल्स की शेप और साइज़ चेंज हो जाएगी। आपके अगर आप अच्छे से एक्सरसाइज करोगे तो आपकी मसल्स भी अच्छी हो जाती है। जैसे आप लोग जिम जाते हो ना, तो जिम जाने वाले और नहीं जो नहीं जाते उसमें कितना डिफरेंस होता है। तो अगर आप अच्छे से जिम जाओगे या अच्छे से एक्सरसाइज करोगे तो आपकी मसल्स की साइज़ भी बढ़ जाएगा और शेप भी आपका अच्छा दिखेगा। नेक्स्ट है आपका मसल्स एफिशिएंसी, आपकी जो मसल्स की मूवमेंट है वो क्या हो जाती है, आपका बढ़ जाता है। और लास्ट है आपका बॉडी पोस्चर, आपका जो बॉडी पोस्चर होता है वो अच्छा हो जाता है। अगर जि, जिस जिस हिसाब से आप फिजिकली फिट रहोगे तो आपका बॉडी पोस्चर भी आपको अच्छा दिखेगा। नेक्स्ट है आपका sports injuries. It is common in the field of sports during practice, training और competition any player can be injured. It is natural to get injured. Injury क्या होती है, चोट होती है जो स्पोर्ट्स के दौरान आपको कभी लगती है। ये क्या होता है, फील्ड में बहुत कॉमन है। बहुत सारे लोगों को अगर गेम खेलते हुए कभी भी चोट गिर जाते हो, चोट लग जाती है तो वो क्या होता है, नॉर्मल इंजरी हो जाती है। ट्रेनिंग और competition and player can be injured. कोई भी ट्रेनिंग और कंपटीशन के दौरान क्या होता है, प्लेयर इंजर्ड हो जाता है। ये क्या है, एक नेचुरल प्रोसेस है। नेक्स्ट है आपका क्लासिफिकेशन। इंजरीज़ के कौन कौन सी क्लासिफिकेशन होंगे। सबसे पहले होता है सॉफ्ट टिश्यू इंजरीज, फिर होता है बोन इंजरीज और लास्ट है आपका joint injuries. Soft tissue injuries पहले होगा आपका contusion. Direct hit to without any sports equipment can main causes of it. It is due to the minor accident.
ये क्या होता है कि जब आप कोई भी अपना गेम खेल रहे हो तो आपका थोड़ा सा फ्रैक्शन हो जाता है, आपका थोड़ा सा हल्के से छिल जाता है, आपके बॉडी पार्ट्स वहाँ से छिल जाता है, तो उसे क्या बोलेंगे? उसे बोलेंगे हम कंट्यूशन। सेकंड है आपका स्ट्रेन। अगर आप कोई भी झटके से अगर कोई काम कर रहे हो, एकदम से आपकी चोट लग रही है, आपकी बॉडी पैर में हल्की सी चोट लग गई, तो आपको क्या होगा, इस, उसको बोलेंगे हम strain. It can be mild as vessel server. It can be occur at any time during the practice और competition. It is cause by twisting और पुलिंग ऑफ मसल्स। कभी क्या होता है, आप कोई गेम खेल रहे हो, अभी कभी आपने रैकेट से जैसे आपने शॉट मारा तो क्या होता है, उससे क्या होगा, आपके रिस्ट थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाती है। अगर आपके पैर कहीं हल्के से गड्ढे में चले गए, आपके पैर एकदम से मुड़ जाता है, तो वो क्या होता है, स्ट्रेन। ये सारी प्रोसेस होती है आपकी स्ट्रेन। नेक्स्ट है आपका sprain. It is the ligament injuries. It may occur due to overstretching और treating of tearing of ligament. आपकी लिगामेंट्स का टूट जाना या कोई भी इंजरी लग हो जाना क्या होता है, लिगामेंट इंजरी। कभी आप ओवर स्ट्रेचिंग करें, जैसे आप स्ट्रेचिंग कर रहे हो तो ज़्यादा कभी ओवर स्ट्रेचिंग हो जाती है तो उससे क्या हो जाता है, स्प्रेन हो जाता है। नेक्स्ट है आपका abrasion. It is a major injury usually occur due to friction with certain equipment और fall over the area where the bone very close to the skin. जब क्या होता है, कभी आपकी क्या होता है, आपने देखा होगा कभी आप गिर जाते हो तो आपकी चोट लग जाती है, वो आपके वहाँ पे वो एरिया क्या हो जाता है, थोड़ा सा घिस जाता है, तो आपका हल्का हल्का सा बोन का एरिया स्किन से आपका टच रहता है, तो आपकी बोन हल्के से दिखने लग जाती, तो ये होता है अब्रेशन। नेक्स्ट है आपका बोन इंजरीज, मतलब जो आपकी हड्डियाँ होती हैं उनमें किस किस तरीके से इंजरी हो सकती है। ये पिक्चर्स भी आप देख रहे हो, जैसे पहला है सिंपल फ्रैक्चर, फिर है नेक्स्ट है compound fracture, complicated fracture, green stick fracture और इम्पैक्ट फ्रैक्चर। सिंपल फ्रैक्चर में क्या होता है, हल्का सा आपकी जो हड्डी नॉर्मल से आपकी खिसक जाती है अपनी जगह से, थोड़ा सा खिसक जाती है। कंपाउंड फ्रैक्चर होता है, हल्की सी आपकी हड्डी ब्रेक हो जाती है। और कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर देखो आपकी हड्डी वहाँ पे चूर चूर हो जाती है, ठीक है। ग्रीन स्टिक में क्या होता है, आपकी लाइनर वे में टूट जाती है आपकी हड्डी। और जो लास्ट है इम्पैक्ट फ्रैक्चर, उसमें क्या होता है, हड्डी के बहुत सारे टुकड़े हो जाते हैं। तो ये है आपकी टाइप्स बोन इंजरीज, मतलब बोन आपकी किस किस तरीके से इंजर्ड हो सकती है। फिर है आपका प्रिवेंशन ऑफ स्पोर्ट्स इंजरी, मतलब आपको स्पोर्ट्स इंजरीज से कैसे कैसे प्रिवेंट करना, आपको कैसे संभालना है। फर्स्ट है आपका warm up and cooling down, using protective equipment, Regular fitness training, avoid over training, proper sports facilities. Warm up आपको क्या करना है, प्रॉपर वार्म अप करना होता है, आपको एक्सरसाइज अच्छे से करनी होती है। Good warm up increase blood and nutrients flow the muscles and increase concentration which help in the avoid injuries. आपको क्या होता है, कंसंट्रेट करके आपको एक्सरसाइज करना है, वार्म अप करना है, जिससे क्या होगी आपकी injuries अवॉइड हो। नेक्स्ट है आपका रेगुलर फिटनेस ट्रेनिंग। आपको अच्छे से फिटनेस ट्रेनिंग जो आपको रेगुलर करनी चाहिए, आपको ऐसे नहीं आज करी आपने कल छोड़ दी, तो आपको रेगुलर करनी चाहिए। नेक्स्ट है आपका अवॉइड ओवर ट्रेनिंग। आपकी जो ओवर ट्रेनिंग है उसको अवॉइड करनी है, आपको नॉर्मल ट्रेनिंग करनी है, जितनी आप फर्स्ट डे कर रहे हैं उतनी ही आपको लास्ट, मतलब आपको एक्स्ट्रा ओवर नहीं करना है। नेक्स्ट है आपका proper sports facilities. There is a direct relationship between sports facilities and sports injuries. अगर आपकी स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ अच्छी होगी तो आपको स्पोर्ट injuries नहीं होगी। If playground are maintain properly the chances of getting injured on the playground will be reduce. अगर आपका प्लेग्राउंड अच्छे से प्रॉपरली मेंटेन है तो आपकी चोट लगने की चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाती। नेक्स्ट है आपका treatment of sprain and strain. Sprain और स्ट्रेन की ट्रीटमेंट कैसे कैसे होती है, इसकी दो थेरेपी होती है। पहली होती है प्राइस थेरेपी। प्राइस का मतलब होता है P R I C E. P से होता है आपका प्रोटेक्शन, आपको अपनी जहाँ चोट लगी इंजरी उसको प्रोटेक्ट करना है। रेस्ट होता है कि अगर आपकी कोई भी बॉडी पार्ट में इंजरी हो रही है तो आपको रेस्ट भी बहुत ज़रूरी है। आइस थेरेपी होता है कि अगर आपको अफेक्टेड एरिया होता है पंद्रह से बीस मिनट तक उसमें क्या करना है, आपको आइस करना है, ठीक है। कंप्रेशन होता है आपका use elastic compression bandage during the day to limit swelling as well as bleeding. अगर आपकी स्वेलिंग हो रही है तो आपको बैंडेज उसमें लगाना है, अगर आपको ब्लीडिंग हो रही है तो इलास्टिक कंप्रेशन या बैंडेज आपको लगाना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका राइस थेरेपी। राइस मतलब होता है R I C E R से होगा आपका रेस्ट इन इंजरी लिम्ब, जो आपकी इंजरी लिम्ब होगी उसको रेस्ट मिलना चाहिए। आइस the area, जो एरिया है आपको उसमें आइस लगाना है। कंप्रेशन होगा, एलिवेशन होता है, ओके। लास्ट पॉइंट है आपका first aid. First aid is a assistance given to any person suffering from a sudden illness or injury with care provide to preserve life. First aid क्या होता है कि कभी आपने देखा हुआ, देखा होगा कि अचानक से कहीं कोई एक्सीडेंट होता है तो एकदम से तो एंबुलेंस वहाँ पे नहीं पहुँचेगी ना, तो उससे पहले क्या होता है जो वहाँ के लोकल लोग होंगे, जो आप देखने वाले होंगे, या अगर इंजर्ड पीपल अगर ठीक ठाक है, अगर उसको लगता है कि वो खुद कर सकता है, तो उससे पहले क्या होता है कहीं से वहाँ पे बैंडेज या हल्का सा डिटॉल या ऑइंटमेंट लगा के वो लोग थोड़ा सा पहले स्टार्टिंग में अपना प्रिपेयर कर सकते हैं। It is an immediate and temporary care given to a victim of an accident or sudden illness before the service of physician is obtained. जब तक वहाँ पे कोई फिजिशियन नहीं आया उससे पहले आपको जो खुद ट्रीटमेंट करना होता है वो क्या होता है, first aid.
A person does not need a lot, lots of equipment to give first aid. A package of a few materials such as antiseptic, bandage, scissor, cotton, plastic wipes can be packed and first aid kit is ready. एक पर्सन को ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती इक्विपमेंट की। फ़र्स्ट एड में आपका क्या होना चाहिए, एंटीसेप्टिक आपकी कोई क्रीम होनी चाहिए, ऑइंटमेंट होना चाहिए, या बैंडेज होना चाहिए और एक सीज़र होना चाहिए, कॉटन प्लास्टर होना चाहिए, वाइप्स होना चाहिए जिससे हम कोई वो इंजर्ड एरिया को साफ़ कर सके और फर्स्ट एड किट आपकी रेडी। लास्ट है आपका aims and objective of first aid. First aid के एम्स और ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? सबसे पहले प्रिजर्व लाइफ। अगर आप फर्स्ट एड कर रहे हो तो आपकी लाइफ क्या हो जाती है, प्रिजर्व हो सकता है आप किसी की जान बचा सकें। कभी अचानक से ऐसा होता है ना, बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट हो रहा है तो आप खून अगर ब्लीडिंग किसी की अगर बहुत ज़्यादा हो रही है तो क्या होता है उसकी, आप उसकी ब्लीडिंग को रोकने के लिए उस पर बैंडेज लग यूज़ कर सकते हो, आपको पट्टी बांध सकते हो, वो जगह को थोड़ी देर के लिए बंद कर सकते हो, ताकि कभी-कभी देखा है ना डॉक्टर बोलते कि हाँ अगर आप इसमें बैंडेज नहीं लगाते तो इसकी जान भी जा सकती है, तो आपकी किसी की लाइफ को प्रिजर्व कर सकते हो। Provide relief from pain and suffering. The immediate objective of first aid to provide relief to wounded person from pain and suffering. Pain is natural in any type of accident and become unbearable in case of fracture is dis-, dislocation of joint during accident. अगर कोई इंजर्ड पीपल है या स्पोर्ट्स पर्सन है तो उसको क्या रिलीफ, थोड़ा सा प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम पेन और सफरिंग। अगर वो बीमार है, उसको दर्द हो रहा है तो उससे थोड़ा सा आराम मिल जाता है उसको। लास्ट पॉइंट है आपका promote recovery. Finally we can promote recovery by arranging prompt emergency medical help. In addition simple first aid can significantly affected the long term recovery of injury. अगर कहीं पे किसी की बहुत ज़्यादा चोट लगी तो आप उसको आराम से रेस्ट दिला सकते हो, आप उसको आराम से उसे लिटा सकते हो, उसकी उसकी मेडिकल हेल्प कर सकते हो और आपको नॉर्मल उसका सिंपल फर्स्ट एड कर सकते हो। जब तक डॉक्टर नहीं आता है तो उसका आप अच्छे से थोड़ा सा ट्रीटमेंट कर सकते हो। यहाँ पे आपका चैप्टर ख़त्म होता है। Thank you.